आइए दोस्तों, आज हम आपको baloon top जो जीन्स के ऊपर पहनते हैं उसको बनाना बताएंगे। तो उसके लिए देखिए ये दो पीस हमने कर रखे हैं इस तरीके से। ये है हमारा साढ़े बीस इंच, क्योंकि ये डबल में है, सवा दस इंच है ये। और ये एक दूसरा जो है ये देखिए सत्रह दूनी चौंतीस है ये। तो ये दो हमने पीस कर रखे हैं, ये इसमें इतना ही कपड़ा लगेगा। ये जो हमने और एक पट्टी है ये हमने पहले काट ली है, जो ये आर्म होल में लगेगी क्योंकि इसमें बाजू नहीं लगेगी और गले में लगेगी। तो इसको किस तरीके से कटिंग करेंगे देखिए इस तरीके से। ये जो है ये फ्रंट नहीं है, ये बैक है। तो ये देखिए पहले इसको देख लें कि पहले रुख किस साइड से जा रहे हैं। तो ये ऊपर की साइड है, इसको इस तरीके से निशान लगाएंगे। आप अपने साइज़ के हिसाब से निशान लगा सकते हैं जो साइज़ है। ये जीन्स के ऊपर पहना जाता है तो ये तेईस चौबीस इंच से ज़्यादा नहीं होता है। तो ये साढ़े तेईस इंच हम रख रहे हैं इस तरीके से, क्योंकि ये हिप के पास में ही आता है, हिप से हल्का सा नीचे भी आ जाता है, कई बार ऊपर भी होता है। इस तरीके से देखिए ये आप अपने साइज़ के हिसाब से ये निशान लगा लेंगे जो फिटिंग का है। मैं एक अंदाज़न ही ऐसे बना रहा हूँ ये ये देखिए इस तरीके से। और यहाँ पे हम ये डेढ़ इंच का इस तरीके से ये मार्जिन रख देंगे, क्योंकि यहाँ पे जो है baloon top में जो है नीचे इलास्टिक पड़ती है उसके लिए। ये देखिए, और ये साढ़े छः इंच का हम तीरा काटेंगे। और ये हमारी बैक है तो नीचे की साइड में ये हम साढ़े सात इस तरीके से ये देखिए ऐसे करके, क्योंकि आप इसको सीधा भी काट सकते हैं। सीधा काटेंगे तो थोड़ा डीप हो जाता है ये, अगर इस तरीके से काटेंगे तो आपका जो है टॉप पे जो आप पहनेंगे कट स्लिप तो वो डीप नहीं रहेगा। तो ये अच्छी फिटिंग आती है इसकी और वैसे डीप भी नहीं होता है। तो आप इस तरीके से कटिंग कर लें। ये देखिए ये नीचे का। अब ये देखिए ये जो बैक है, बैक के भी हम इस तरीके से देखिए ये हम भी ये हमारी जा रही है ऊपर। और यहाँ पे जो है ये जो जुड़ा हुई वाली साइड है, इधर देखिए इस तरीके से ये छः इंच या साढ़े छः इंच का हम इस तरीके से ये निशान लगा लेंगे एक्स्ट्रा करके। ये हमने देखिए सवा छः इंच का लगाया है इस तरीके से। ये देखिए ऐसे निशान लगाने के बाद में इसको देखिए ऐसे करके सीधा करेंगे।
ये देखिए ऐसे सीधा करने के बाद में ये जो हमारी बैक का पीस है इसको देखिए इसके हिसाब से ऐसे करके ऐसे रख देंगे। देखिए ये हमें तेरह इंच, बारह इंच या साढ़े बारह इंच, आप जितनी भी इसमें चुन्नट डालना चाहेंगे उतना आप रख लें एक्स्ट्रा। इस तरीके से देखिए, और इसको इस तरीके से देखिए ये कटिंग कर देंगे। ये देखिए ऐसे करके। टॉप जो होते हैं उनके अंदर ज़्यादा मार्जिन होता नहीं है, आधा पौना इंच का मार्जिन होता है। तो ये इस तरीके से देखिए आधा पौन इंच का मार्जिन ये हमारा भी आ जाएगा। ये देखिए ऐसे करके, और यहाँ पे ये देखिए ये सेंटर का इस तरीके से कट लगा लेंगे और एक इस सेंटर का कट लगा लेंगे और एक नीचे की साइड में इस तरीके से देखिए इस तरीके से। ये देखिए ये कटिंग इसकी पूरी इस तरीके से हो गई है। अब हमें क्या करना है, इसको बैक को देखिए इस तरीके से उठा देंगे और ये जो हमने जो कट लगाया है ये वाला और ये जो लगाया है, ठीक है, इसके हिसाब से जो हमने ये कंधी यहाँ पे है तीन इंच की, जो हमें ब्रॉड रखना है तीन इंच तक इस तरीके से देखिए ये निशान लगा के जो कट लगाया था यहाँ पे हमें इस तरीके से देखिए ये प्लेट डालनी है, एक इंच या सवा इंच जितनी चौड़ी आप डालना चाहें, एक या दो प्लेट तो पड़ेंगी नहीं, तीन या चार प्लेट पड़ेंगी इसमें। इसमें जो हमने ये कपड़ा रखा है इस तरीके से देखिए ऐसे करके इसको प्रेस से इस तरीके से बिठा लेंगे। बिठाने के बाद में फिर इस तरीके से देखिए एक प्लेट और डालेंगे। ये देखिए जब ये ये प्लेट डालेंगे तो ये वाला जो हिस्सा है इसको नाप लेंगे कि आपका कितना आ रहा है। ये देखिए ये अभी हमारा सवा नौ इंच है और ये जो हमारे अभी बैक है ये हमारा पौने सात इंच है। तो सवा नौ इंच में अभी हमारी एक प्लेट और आ जाएगी, मतलब एक साइड से तीन प्लेटें आएंगी इस तरीके से देखिए ऐसे करके। ये देखिए ऐसे करके, और ये ये देखिए इस तरीके से। जब हम तीसरी प्लेट डालेंगे तो इस तीसरी प्लेट का जो सेंटर है जो ये वाला होना चाहिए, जो हमने ये बीच सेंटर का कट लगाया है। ये देखिए तीन प्लेटें इस तरीके से बराबर आ जाएंगी। ये देखिए ऐसे करके।
ये देखिए ऐसे करके। अब ये तीन प्लेट इधर आ गई हैं, तो तीन प्लेट हमें इस साइड में डालनी है। जैसे ये कट है यहाँ से है, तो दूसरी वाली जो प्लेट डालनी है अब हमें इधर करके डालनी है। तो ये देखिए ऐसे करके यहाँ से इसका सेंटर बनाएंगे ऐसे करके, ये देखिए ये इस तरीके से एक ये प्लेट हो गई और ये दूसरी प्लेट देखिए इस तरीके से, ये ऐसे करके, क्योंकि नीचे की साइड की जो प्लेटें हैं उसकी कोई ऐसी ज़रूरत नहीं है कि बराबर होना चाहिए, क्योंकि नीचे तो लास्टिक आ जाएगी, वो वैसे ही बैलून बन जाएगा उसका। ऊपर की प्लेट बराबर होना चाहिए। ये देखिए इस तरीके से ये दो प्लेट हो गई। और जब आप तीसरी प्लेट डालेंगे ये वाली, ये देखिए इस तरीके से, तो ये कंधी ये नाप लेंगे। ये जैसे ये पौने चार इंच आ रही है, तो पौने चार इंच के ये इस साइड में इस तरीके से ऐसे करके देखिए पौने चार इंच आ गई। इसको भी इस तरीके से ये ये लजा लेंगे और ये जब लग जाएंगे उसके बाद में तीन साढ़े तीन इंच का हम गला काटेंगे। गला किस तरीके से काटेंगे वो और Stitching इसकी किस तरीके से करेंगे वो हम आपको बताते हैं। ये देखिए ये मैंने सारी प्लेटें इस तरीके से देखिए एक दो तीन इस साइड में, एक दो तीन इस साइड में ये प्लेट मैंने इस तरीके से लचा ली हैं। अब हमें बैक गला काटना है। देखिए ये बैक है हमारी, और ये देखिए एक बार मैं इसका तीरा आपको नाप के दिखा देता हूँ। ये देखिए ऐसे करके ये तीरा हमारा ये बराबर आ रहा है। तो इसको हम देखिए ये बैक गला है, इसको हम तीन इंच काटेंगे। ये देखिए इस तरीके से तीन इंच ब्रॉड और तीन इंच इस तरीके से लंबाई में डीप। ये देखिए इस तरीके से, इस तरीके से काटेंगे। और ये काटने के बाद में और फ्रंट गला काटने से पहले हम इसको जो है ये सिलाई लगा लेंगे इस तरीके से, ताकि ये प्लेटें हमारी एक साइड से बैठी रहे। तो इसको सीखने के लिए चलिए चलते हैं मशीन पर। ये देखिए दोस्तों ये हमारी प्लेट है, इसको हम इस तरीके से देखिए सिलाई लगा लेंगे पहले, क्योंकि सिलाई लगा लेंगे तो ये जब कटिंग करेंगे हम ना तो ये बराबर आ जाएगी, नहीं तो इधर उधर एक आधी ये प्लेट अगर थोड़ी बहुत फैल गई ना तो फिर तीरा बड़ा हो जाएगा एक साइड से। तो इस तरीके से देखिए पहले की एक अच्छी तरीके से सिलाई लगा लें। और ये सिलाई लगाने के बाद में एक सिलाई इसकी देखिए ये इस तरीके से चार पाँच इंच नीचे और लगा लें। ये देखिए इस तरीके से ऐसे पकड़ के इस तरीके से देखिए ये तो सिलाई खुल जाएगी, ये वाली कट जाएगी।
ये देखिए इस तरीके से। अब ये जो हमारी प्लेटें हैं ये यहाँ पे देखिए फिक्स हो गई इस तरीके से। ये अगर हमारा यहाँ गला कटेगा तो ये ऐसी प्लेटें पड़ी रहेंगी। ये देखिए जो हमने बैक काटी थी, ये देखिए ये बैक का गला है, इसको इस तरीके से देखिए रखेंगे और ये दोनों साइड से इस तरीके से मिला लेंगे। ये देखिए ऐसे करके। अगर छोटा ही इतना गला पहनना है तो तो ये निशान लगा लें इस तरीके से। ये देखिए ये तो तीन इंच का गला है। ये देखिए ये वाला ये तीन इंच का गला है, ये मैं निशान डार्क करके दिखा देता हूँ, मगर मैं इसका गला जो है इस तरीके से देखिए पाँच इंच के करीब बनाऊँगा, क्योंकि पाँच इंच गला आगे से बनाऊँगा और तीन इंच पीछे से। तो ये हमें साइड से जो हुक हुक लगाना पड़ते हैं ना यहाँ से, या बैक में खोलना पड़ेगा, जिप लगाना पड़ेगी, वो चीज़ नहीं लगाना पड़ेगी, ऐसे ही सर आ जाएगा आराम से। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए ऐसे करके। अब ये जो निशान लगा लिया है इसी निशान पे ही मैं इस तरीके से देखिए सिलाई लगा लूँगा, क्योंकि इसमें सिलाई लगाई इसलिए लगा रहा हूँ क्योंकि इसमें हमें जो है ना फालिस पट्टी लगानी है, बुकरम का गला नहीं बनाना है हमें। इस तरीके से देखिए, ये देखिए ऐसे करके, ये देखिए ये सिलाई मैंने गुलाई की इस तरीके से लगा ली है। ये चीज़ जो है, ये प्लेट जो है यहाँ पे और ये वाली प्लेट, इसको देख लें कि दोनों बराबर हैं इसी तरीके से। अब इसको मैं ऐसे करके ये बराबर सिलाई के बराबर से बिल्कुल एक आध सूत के हिसाब से इसको काट लूँगा। देखिए ऐसे करके ये गला बन कट जाएगा गोल में। तो ये तीन इंच बैक गला तीन साढ़े तीन इंच है और ये फ्रंट का गला बनेगा, तो ये आपका जो है ऐसे ही सर आ जाएगा आराम से। ये इतना बड़ा ये गला आ जाएगा। देखिए अब ये जो प्लेटें हैं हमारी ये इसी तरीके से ये पड़ी रहेंगी। और उसके बाद में हम ये जो बैक है इसको देखिए इस तरीके से ये उल्टा वाले साइड जो है इसको ऐसे ऊपर रखेंगे और इसके ऊपर ऐसे रख देंगे ये। अब हम इसकी कंधी को देखिए ज्वाइंट करेंगे इस तरीके से। ये कंधी है देखिए इस तरीके से ज्वाइंट करके और ये इस तरीके से देखिए।
ये इस तरीके से देखिए ये कंधे हमने ज्वाइंट कर लिए। यहाँ पे हम इंटरलॉक कर लेंगे। इंटरलॉक करके ये जो और ये पट्टी है इसको हम देखिए इस तरीके से ज्वाइंट करके फिर किस तरीके से लगाएंगे आर्मोल में और गले में, वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए ये मैंने इंटरलॉक कर लिया और इंटरलॉक करने के बाद में ये पूरी पट्टी मैंने देखिए इस तरीके से ये जोड़ ली है, जो गले में भी आएगी और आर्मोल में भी आएगी। अब ये देखिए जो गला, ये पट्टी लगाने से पहले इसको गले को देखिए इस तरीके से चेक कर लें पहले, क्योंकि अगर अब भी छोटा होगा तो थोड़ा सा हम छाँट सकते हैं इसको, जो हमारा बढ़ जाएगा। अगर पट्टी लग जाएगी उसके बाद में अगर छोटा हो गया तो दिक्कत हो जाती है, फिर नहीं छट पाता है। ये देखिए ये बाईस इंच आ रहा है, ये आराम से आपके सर में आ जाएगा। कम से कम इक्कीस इंच या बाईस इंच तो होना ही चाहिए। बाईस इंच हो जाए तो ज़्यादा अच्छा है, अगर कम से कम ज़्यादा ही टाइट अगर चाहिए तो इक्कीस इंच होना चाहिए। तो ये देखिए इस तरीके से ये जो गले में जो फालिस पट्टी हम लगा रहे हैं, जैसे नॉर्मल फालिस पट्टी लगाते हैं उसी तरीके से ये देखिए ऐसे करके, ये देखिए ऐसे करके। और ये जो बैक में मार्जिन करा है, अब ये ये वाला हिस्सा आ गया, इसको भी बैक में मार्जिन करेंगे इस तरीके से ऐसे करके। ये जो छोटे गले होते हैं ये आराम से आप इसको जीन्स पे बिना चुन्नी के इस टॉप को आप पहन सकते हैं, क्योंकि ये बिल्कुल फंसा हुआ गला आएगा, बिल्कुल छोटा एकदम। और इसकी फिटिंग भी बहुत अच्छी आती है, बैलून बन के एकदम अच्छा लगता है ये। ये नीचे इसमें लास्टिक लगती है। तो ये देखिए इस तरीके से ये ये वाला जो हिस्सा है इसको इस तरीके से देखिए फोल्ड कर देंगे। फोल्ड करने के बाद में इस हिस्से को इसके ऊपर चढ़ा देंगे, ये देखिए ऐसे करके, और ये उतार देंगे। ये देखिए इस तरीके से ये लग जाएगा। इसको इस तरीके से देखिए उंगली से ऐसे करके मार के इसको बिठा देंगे। ये बिठाने के बाद में देखिए इस तरीके से, और ये जो आर्मोल में है इसी तरीके से आर्मोल में लगाएंगे। जैसे ये मैं गले में लगा रहा हूँ, मैं आपको गले में लगा के दिखा देता हूँ। आर्मोल में भी इसी तरीके से सेम लगा लेंगे। हल्का हल्का ये मार्जिन ज़्यादा है तो इसको देखिए इस तरीके से छाँट देंगे, और छाँटने के बाद में देखिए इस तरीके से इसको फोल्ड करेंगे। फोल्ड करके ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए इस तरीके से, क्योंकि वहाँ पे थोड़ा सा मोटा हो जाता है इसलिए मार्जिन छाँटना ज़रूरी होता है। ये देखिए इस तरीके से, यहाँ तो आप फोल्ड कर सकते हैं ऐसे करके। ये देखिए ऐसे करके। इसमें जो फालिस लगाते हैं ना, इसके अंदर ये बारीक कपड़े होते हैं, तो इनमें ज़्यादा इसमें कट उट ना लगाएं, क्योंकि कट लगाएंगे तो वो फटने का डर रहता है, क्योंकि गला छोटा होता है, डालते हैं तो कई बार उसी कट से ही ये गला फट जाता है। तो इस तरीके से देखिए ये आराम से ऐसे ही बैठ जाएगा, इसमें कट लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये औरेब होती है ना पट्टी, इसलिए।
ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए जैसे ये हमारी बैक और फ्रंट में ये हमने ये लगा लिए। इसी तरीके से सेम इसी तरीके से ही मैं ये आर्मोल में भी ये पट्टी लगा लूँगा और पट्टी लगाने के बाद में फिर साइड जोड़ के दिखाएंगे आपको और नीचे लास्टिक किस तरीके से डालेंगे वो भी दिखाएंगे। ये देखिए ये मैंने आर्मोल में इस तरीके से ये पट्टी लगा ली है और पट्टी लगाने के बाद में अब हम देखिए इसकी इस तरीके से ये हमने इसमें आधा इंच मार्जिन छोड़ा था तो आधा इंच इस तरीके से मार्जिन है और हम इसको ऐसे करके देखिए साइड जोड़ देंगे ये इस तरीके से। ये देखिए, ये देखिए इस तरीके से आप इस baloon top को जो है बारीक कपड़े में जैसे चुन्नी या नेट का उसमें भी अच्छा लगता है, इसके नीचे इनर पहन के। और अगर ऐसे कपड़े में जैसे कॉटन के में जो मैं बना रहा हूँ, अगर आप इसमें पहनेंगे बनाएंगे तो इसमें इनर पहनने की ज़रूरत नहीं है, इसको आप ऐसे ही पहन सकते हैं। ये देखिए ये इस तरीके से। अब हम इसका देखिए नीचे घेरा है, इसको फोल्ड करेंगे। वो फोल्ड करने के बाद पहले ये देखिए ये लास्टिक है, ये बिल्कुल बारीक वाली लास्टिक है और ये बिल्कुल सॉफ्ट भी है, तो हम इसको ही डाल देते हैं। ये देखिए क्योंकि ये इससे ये नहीं पता चलता कि आपको ये गड़ेगी नहीं बिल्कुल भी। तो ये हम जो डालेंगे ये हम 25 इंच के करीब, 20 या 25 इंच के करीब डाल देते हैं, 23 इंच डाल देते हैं हम इसमें, क्योंकि ये 23 इंच भी जो है देखिए ये 23 इंच को हम खींचेंगे तो ये कितनी हो जाएगी, ये देखिए आराम से ये 34-35 इंच तक आ रही है, ये 35 इंच हिप तक आ जाएगी आराम से। अगर 35 इंच हिप है तो इस हिसाब से ही ये देखिए इस तरीके से हाँ 34-35 इंच आ रही है। तो ये 23 इंच है, ये हल्की सी लूज रहती है इलास्टिक। अब ये देखिए ये खींचने से ये 1 इंच बढ़ गई, तो हम इसको थोड़ा सा और ज़्यादा कर देते हैं क्योंकि ये 36 या 37 इंच हिप वाले का टॉप है, तो इस हिसाब से हम इस तरीके से काट देते हैं, थोड़ा सा हल्का सा लूज रहेगा। वो आप अपने हिसाब से, अपनी फिटिंग के हिसाब से आप डाल लेंगे, ठीक है। ये बारीक देखिए होता है तो इसको देखिए ऐसे करके ही गांठ बांध देंगे, बिल्कुल ही हूँ, इस पर सिलाई लगाने की ज़रूरत नहीं है। ये गोल वाली है ना, तो इसको इस तरीके से देखिए बांध देंगे, ये कहीं नहीं जाएगी। ये आराम से आपकी देखिए ये यहाँ से ये आपकी आ जाएगी, अगर खींचेंगे भी तो ये 40 इंच हिप तक आराम से आ जाएगी। तो इसको इस तरीके से देखिए ऐसे करके रखेंगे इसमें और इसको ऐसे करके देखिए फोल्ड कर देंगे। ये आप आधा पौन इंची वाली भी डाल सकते हैं, मगर ये डालेंगे तो इसमें ये है ये चुभती नहीं है और पता भी नहीं चलेगी, ये सिर्फ उसकी जो गेटअप है वो बना के रखेगी बस।
ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए ये इसी तरीके से ये मैं पूरी सिलाई लगा के फिर आपको फाइनल लुक दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये इसकी फाइनल लुक है। ये इस तरीके से, ये देखिए ये सारी प्लेटें आएंगी इस तरीके से, और ये इलास्टिक है, ये यहाँ से ये इसको सिर्फ बस इसलिए लगा देते हैं ताकि ये यहाँ से बैलून बना दे इस तरीके से। ये हल्का सा देखिए इस तरीके से इलास्टिक अंदर चला जाता है तो ये baloon top में हो जाता है। तो ये देखिए इसकी ये बैक साइड से भी ये इस तरीके से, तो ये इसी तरीके से देखिए आप घर में घर बैठे आसानी से बना सकते हैं। ये चुन्नी में भी बना सकते हैं। चुन्नी में बनाएंगे तो आपको इसकी समीज़ अलग से लेना पड़ेगी क्योंकि वो ट्रांसफ़र होती है, और अगर कॉटन के इस तरीके से कपड़े में से बनाएंगे तो आपको समीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप इसी तरीके से बहुत आसानी से अपने घर में baloon top बना सकते हैं। तो वीडियो आपको कैसी लगी, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.